हेलो एवरीबॉडी, इस एपिसोड में rbl bank के बारे में बात करते हैं। साथ में हमारा Instagram हैंडल आ रहा होगा, रोज वहाँ पे रील डालते हैं, फॉलो कर लेना। rbl bank में सबसे पहले हम लोग एक चीज देखेंगे कि इनका जो परफॉर्मेंस है वो इंप्रूव हो रहा है। ग्रोथ कहाँ से आ रही है? रिटेल लेड लोन ग्रोथ यहाँ पर सबसे ज्यादा है इस कंपनी में, और रिटेल डिपॉजिट ग्रोथ भी बढ़ रही है। देखो, अगर कंपनी अपने कासा रेशो को इंप्रूव कर लेती है तो वो इनके लिए सबसे अच्छा पॉइंट होगा। कासा रेशो क्या होता है ये आपके स्क्रीन पे भी आ गया होगा। तो आपको सबसे पहली चीज़ ये समझनी है कि आज की डेट में जितने भी बड़े बैंक्स फोकस भी कर रहे हैं उनका फोकस रीजन भी रिटेल लेड ग्रोथ ही है, रिटेल लोन्स पर ही है। क्यों रिटेल लोन्स पे ज़्यादा होता है भैया? रिटेल लोन्स ऐसे लोन्स होते हैं जिनके अंदर आपको मार्जिन भी मिलता है एंड कहीं ना कहीं एक सेफ्टी भी मिलती है। छोटा आदमी डिफॉल्ट कम करता है, बड़े कॉर्पोरेट्स डिफॉल्ट ज़्यादा करते हैं। ये एक फैक्टर समझना। की पैरामीटर्स की बात करें तो इनका स्केल बड़ा है। दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर हम लोग इनके प्रेजेंस की बात करें तो उसमें ये कंपनी बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है। 545 ब्रांचेस है इस समय कंपनी की इस समय पे, एंड ये एक बहुत अच्छा पॉइंट है बिकॉज आप देखें जिस तरीके से इन्होंने सारे के सारे कोर एरियाज के अंदर अपनी ब्रांचेस खोली है। कोर एरियाज होते हैं जहाँ पे ऑलरेडी बड़े बैंक्स के ब्रांचेस हैं, वहाँ पे ये अपने ब्रांचेस को भी लेकर आए। ये कंपनी के पर्सपेक्टिव से एक बहुत अच्छा पॉइंट है जो यहाँ पे आपको समझना है। अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं इस कंपनी के फॉरवर्ड लुकिंग ग्रोथ के बारे में, तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि इस कंपनी के सेल्स ग्रोथ जो है वो भी हमें इंप्रूव होते हुए नजर आए। Nine one, uh, ninety one hundred crore के सेल्स 2023 में थे, वो बढ़ के हमें 2024 में बारह हजार नौ, अ, चार सौ करोड़ के आसपास देखने को मिले। फाइनेंसिंग लेवल पे कंपनी मार्जिन नहीं बना पाई है एंड ये भी एक बार इंप्रूव हो जाएगा तो बेटर पॉइंट है। बट जिस तरीके की ग्रोथ है इनिशियली, क्योंकि यहाँ पे लोन का डिस्बर्समेंट भी बहुत ज़्यादा होता है, तो वो एक फैक्टर आपको समझना होता है। प्लस इन्होंने रिसेंटली नए रेंज ऑफ कार्ड्स भी लॉन्च किए हैं। यहाँ पे कार्ड्स के अंदर अगर हम लोग बात करें तो इनका जो वर्ल्ड सफारी कार्ड है उसके अंदर हमें बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। यूजर बेस वहां से भी इनका बढ़ता हुआ नजर आया है, वो एक फैक्टर यहाँ पे आपको समझना है। शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा कंपनी का। एफ आई आई एस ने स्टेक को कम किया एंड पब्लिक के पास में यहाँ पे हमें स्टेक बढ़ता हुआ नजर आया है। उसमें जो इन्वेस्टर्स एंड कंपनीज यहाँ पे होल्ड करते हैं वो आपके स्क्रीन पे आ रहे होंगे, जिसमें आपको ज़ेरोधा ब्रोकिंग का नाम देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे आपको महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड भी देखने को मिलेंगे। तो बड़ा ग्रुप डेफिनेटली यहाँ पे होल्ड करता है। डिविडेंड लास्ट आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा। Although I don't really understand why banks at these stages distribute dividends. पिछले एक महीने में यहाँ पे स्टॉक लगभग सेम जोन पे है। पिछले अगर हम लोग साल की भी बात करते हैं ना, तो आप एक चीज़ रियलाइज ये करोगे कि पिछले साल अच्छे ब्रेकआउट्स हमें देखने को मिले जून जुलाई के बाद में, बट उसके बाद से एक ही जोन में स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अब उसके पीछे रीजन क्या है कि यहाँ पे जो लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स थे उनके अंदर एक तो कंपनी अच्छे मार्जिन्स नहीं बना पाई थी, एक फैक्टर ये था। एंड सेकेंडली यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं, जैसे रिजल्ट्स की हम बात कर रहे थे, रेवेन्यू वाइज तो अच्छी ग्रोथ थी, बट यहाँ पे मार्जिन्स थोड़े से डिप्लीट हुए, कंपनी के मार्जिन्स इंप्रूव नहीं हुए एंड फाइनेंसिंग लॉस यहाँ पे कंपनी का थोड़ा सा बढ़ता हुआ हमें नजर आया, जिसकी वजह से स्टॉक एक लेवल पे स्टक हो गया।
अभी यहाँ पे ना आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी, चार्ट्स पे बहुत छोटी सी चीज़ है, बट मैं आपको ये चीज़ कह रहा हूँ कि देखो ये डिटेल्स भी अगर आप नोटिस करेंगे ना तो it's ultimately good for you only. यहाँ पे एक बार हम लोग एरो का साइन ढूंढते हैं, चलो एरो मिल नहीं रहा है, हटाओ उसे। यहाँ पे एक बार हम लोग देखते हैं तो देखो यहाँ पर आप एक चीज़ रियलाइज करोगे, ये कंपनी का प्रीवियस हाई बना हुआ है इस लेवल पे, नेक्स्ट हाई बना उससे नीचे, फिर जो नेक्स्ट हाई बना वो बना उससे नीचे। यहाँ पे अगर हम लोग लो की बात करें तो ये प्रीवियस लो है एंड ये उसके बाद का लो बना है almost on the same level. तो यहाँ पे अपर जोन जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। एंड अगर हम लोग एक चीज़ समझें तो अब ये देखो कहाँ तक फॉलो थ्रू करेगा, ये तो कहना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है किसी भी सिनेरियो के अंदर। बट आपको ये चीज़ समझनी है कि अभी के लिए जो दो सौ बहत्तर रुपये से लेके दो सौ बीस रुपये का बैंड है वो प्रिवेलिंग इंपॉर्टेंट बैंड है। एंड अगर स्टॉक यहाँ पे इनिशियली इसी जोन में घूमता है, देखो अब यहाँ पे एक सिनेरियो क्या है कि अभी 50 EMA को इसने मेंटेन किया हुआ है, अगर यहाँ से ब्रेकआउट निकलता है तो वो एक बहुत अच्छा पॉइंट होगा। इनिशियली अगर 270 से लेके 280 का बैंड बीट होता है तो वो एक पॉजिटिव पॉइंट हमें यहाँ पे रहता हुआ नजर आ सकता है। बट अभी के लिए यहाँ पे एक कॉन्ट्रैक्शन है, तो वो एक फैक्टर यहाँ पे आपको समझना है। मैं पर्सनली rbl bank को होल्ड नहीं करता हूँ, मैं एक बार बाय करूंगा जब मोमेंटम थोड़ा सा गैदर होने लग जाएगा। But with that said, I really hope you guys like this one. पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, and I will see you guys in the next one.